देवर्षि नारद को परिभ्रमण काल में एक वयोवृद्ध धनवान मिला। पूजा बहुत करता था। भक्त भजन तक पर घर से निकलकर वानप्रस्थ लेना चाहिए और लोक सेवा में लगना चाहिए, बात धनवान के गले नहीं उतरती। उसने कहा, अभी तो परिवार को संपन्न बनाना है, फिर कभी समय होगा तो चलेंगे। बहुत वर्ष बाद नारद उधर से फिर निकले। धनी व्यक्ति की याद आ गई, उसके पास घर पहुँचे तो मालूम हुआ कि वो कुछ समय पूर्व मर गए। नारद ने भी दिव्य दृष्टि से देखा तो प्रतीत हुआ कि वो मरकर बेल बन गया और वह हल में चलता है। समीप जाकर नारद ने पूर्व जन्म की बात स्मरण दिलाई और कहा, अभी भी समय है, हमारे साथ चलो। बेल को पूर्व जन्म के स्मरण हुआ आया। फिर तो उसने सिर लाया, परिवार को कमाई करके खिलाना है, मेरे चलन पड़ने से इन लोगों को कठिनाई पड़ेगी। नारद चले गए। कई वर्ष बाद फिर नारद आया, बेल का समाचार पूछने लगा तो ज्ञात हुआ कि वो मर चुका है, अब वो कुत्ता बना बैठा है। था उसी घर में। नारद बोले, कुत्ते की स्थिति में पड़े रहने से क्या लाभ है, चलो विश्व कल्याण का काम करें। कुत्ता सहमत न हुआ, सहमत न हुआ। उसने कहा, विश्व कल्याण से क्या, परिवार कल्याण ही बहुत है, मैं चल पड़ूंगा तो चोरों की रखवाली कौन करेगा। नारद चले गए। फिर तीसरी बार उसी प्रकार नारद लौटता लौटना हुआ और नारद जी इस बार भी पहले की तरह पूछताछ की। मालूम पड़ा कि कुत्ता मर गया। देखा तो सांप बना है। वही एक बिल में फिर चमकरा। नारद जी उसके समय पहुँचे। ऐसी दुर्गति से क्या लाभ, अब तो यहाँ इन लोगों को की कोई सहायता भी नहीं चाहे नहीं बन पाती है। चलो ना। सांप ने असहमति सूचक सिर हिलाया और कहा, घर में चूहे बहुत है, इन्हें निगलने और डराने का काम कम है, परिवार का मोह छोड़ कैसे छोड़ूं। नारद इस बार भी चले गए। एक दिन सांप बिल से निकला ही था कि घर वालों ने उसके डंडे से मार करके खबर ली और सिर कुचल दिया। ऐसी दुर्गति न हो, इसलिए आत्मीय जनों के प्रति अनावश्यक अतिशय मोह छोड़कर स्वयं को सत्य प्रवृत्ति समर्थन हेतु समाज रूपी रण क्षेत्र में उतर जाना चाहिए। मनुष्य को जब भी अपना ये जब अपना आयु पूरी हो जाए तो उसके बाद में ये मोह माया छोड़ देना चाहिए। इस नारद <coughs> इस कथा से नारद जी यही ज्ञान देते हैं कि मोह माया में पड़ा हुआ आदमी आदमी से कहाँ तक चला गया और उसमें घर वालों के द्वारा लास्ट में मारा गया, उसका अंत हुआ। इसलिए मोह माया को छोड़ देना चाहिए। नारायण नारायण नारायण।